हलो इस्टोरेंट्स कैसे हैं आपनो अभी हमनों टॉपिक स्टार्ट करना है जिसका नाम है सॉल्ट तो पहले हमनों जाने की सॉल्ट होता क्या है तो देखें सॉल्ट इसे कंपाउन फॉर्म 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 एन एसीड बाइप्लेसिंग ऑफ हाइडोजन इन दा एसीड बाइदा मेटर यानी सॉल्ट बनाने का बहुत सारा तरीका होता है लेकिन generally salt कैसे बनता आपको जब हम किसी acid में से hydrogen जो होता है उसको replace करके metal से replace कर देते हैं तो वो जो नया product बनता उसको हम बोलते हैं क्या salt बोलते हैं जैसे यहाँ पर example है यह आपका हो गया क्या acid हो गया इस acid को हम energy होता है यह आपका क्या हो गया metal हो गया इस acid में जो hydrogen है उसको हम हटा करके उसको na को सुक्से साथ में combine कर देंगे अब बन जाएगे naCl और यह OH और H यह दोनों आपस में combine होकर H2O बना देगा naCl क्या हो गया आपको salt हो गया यानि generally salt बनाने का process क्या होता है simply बात है हम लोग क्या करेंगे किसी भी acid को acid में से hydrogen को replace करके उसके जगा पे metal हम लगा देते हैं तो वो metal और बाखी जो compound यह दोनों मिल करके salt फॉर्म करता है और यह देखिए आपको क्या होगा यह ने metal है तो इसके पर positive charge और इसके पर में negative charge that means यह जो आपको होता है salt यह क्या होता आइनिक compound बोलते है तो आइनिक compound किसे बोलते है आगे आप metal नग metal चिप्टे पढ़ीगा उसमें हम बताएंगे आइनिक compound क्या होता है simply एक positive iron और negative iron से मिल के जो compound फॉर्म करता है उसको हम बोलते है आइनिक compound बोलते है तो जितना भी salt है वो सब आइनिक compound होगा क्योंकि जितना भी salt होगा एक positive iron और एक negative iron से मिल के ही बना होगा ठीक है इस बात को याद देखिए यानि simply आप से ठीक है salt कैसे फॉर्म करता है तो आप सबसे common process से salt फॉर्म करने का हम क्या करेंगे किसी भी सी acid में से हम hydrogen atom को replace कर देंगे तो वहाँ पे salt फॉर्म करेगा ठीक है ठीक है अब एक बात को आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ आप लगता है कि हम लोग दूज करते हैं घर में खाने के लिए NACL ठीक है sodium chloride NACL तो क्या ये इसी को salt बोलते हैं नहीं इसको हम लोग बोलते हैं क्या common salt बोलते हैं ठीक है तो आप ये मत समझेगा कि salt का मतलब होता है NACL salt का मतलब सिर्फ NACL नहीं होता है ये कोई भी positive ion और negative ion से मिलके जो compound form करता है वो सब क्या होता है आपका salt होता है जो भी नहीं है कि NACL आपको NACL भी positive ion और negative ion से मिलके बना हुआ तो ये भी salt है लेकिन इस salt को हम बोलते है common salt बाकि ये सब भी क्या है आपको salt है जैसे कुछ और salt देखिए K2SO4 Na2SO4 ये सब क्या है आपका salt इस सब को भी मिलके salt बोलते हैं ये positive ion और ये क्या होगया नीगेटिव ion ये positive ion होगया और ये क्या होगया आपका negative ion ये सब क्या होगया आपको salt कहलाता है ठीक है तो आपनो जया देखिए गा यानि positive ion और negative ion से मिलने से जो compound form करता है उस ironic compound को बोलते हैं और वह ironic compound क्या कहला आता आपका salt कहला था है यानि यह थों किंद्र स्टूर्ण कों कहला आता है कोई भी छयच यू पोजिक्जिन को बता उसको भी विड्याना काथा है हाा नस्याना को हम बोरते हैं कॉमन स्वार्ट गोलते हैं तो आपको स्वार्ट पेसली कैसे डेबलप करता है स्वार्ट जो होता है बेसली आपको डेबलप करता है आपको यसीड और बेस के रीएक्सन स्वार्टफों करता है यदी आपस में रीएक्सन को मौलते हैं क्या नेटलाईजेसल्य रीएक्सन री और इस रीएक्सन में जो नेया प्रॉलटफ काइं और वाटर पार्म परपको को पता है तो जैसे कि यहां देखी, प्यापको क्या एक क्या है आपको यह उसलॉप किया और वौन यह ति क्या है थे क्या जब किया और उसको बोलते हैं क्या उसके बाद साल्प ilà उसको बोलते हैं इसके बाद साल्प वर्म बता उसको बंसे सलफेट वोलते हैं राव इकरीक chloride, cacl2, यह सब क्या है, आपको salt का नाम, और यह इसका name, और इसका chemical formula यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, अब salt का property क्या होता है, देखिए, salt जो होता है, generally mostly solid, salt आपको generally solid form में पाय जाता है, ठीक है, और salt का high melting point और boiling point होता है, यानि ध्यान आप रखेगा, कि salt जो होता है, solid form में पाय जाता है, इसका high melting point और boiling point होता है, ठीक है, और यह salt होता है, usually soluble in water, यानि salt जो होता water में soluble होता है, ठीक है, just track acid or base, salt is also conduct electricity, साथ में salt जो होता है, electricity conduct करता है, ठीक है, क्यों electricity salt conduct करता है, salt आपको बताए है, positive iron और negative iron के मिलने से, positive iron और negative iron के मिलने से salt form करता है, और जानते है, electricity किसी भी मिशिय से conduct होने के लिए, आपको या तो free electron मात होना चाहिए, या फिर वहाँ पे iron होना चाहिए, ये तो मैंसे कोई भी चीज़ होगा, त को conduct कर सकता है, तो salt से पास में iron होता है, इसलिए salt क्या होता है, good conductor of electricity होता है, तो salt क्या क्या प्रोपर्टी हमें पढ़े, salt solid होता है, आपको पहला प्रोपर्टी, number two, salt के पास में high melting point, boiling point होता है, salt जो होता है, वो water में soluble होता है, ठीक है, just, और salt जो होता है, acid और base की तरह ही good conductor of electricity होता है ठीक है और और अलोडी पता ही चुकिए salt क्या होता है आपका ionic compounds होता है क्योंकि salt आपको positive iron और negative iron की बिलने से बनता है अब देखिए next है topic यहाँ पर family of salt ध्याँ से देखिए book में कम समय लगेगा इसलिए book सही आपको समझा रहे है देखिए family of salt का मतलब क्या होता देखिए ध्याँ से आपको is the salt having same positive iron या फिर same negative iron are said to be belonging the to a family of salt ठीक है ना यानि एक salt का family किसे बोलेंगे ठीक है ना आपको दो salt दे दिया जाएगा और हम आपसे पुछेंगे कि बताएए ये दोनो same family के salt है या करना है ठीक है ना तो अगर किसी दो salt का या तो positive iron या फिर negative iron same होगा उसको हम बोलेंगे same family का salt है तो ध्याँ से पढ़ लिए फिर से पढ़िए the salt having the same positive iron वैसा salt इसका या तो same positive iron हो या फिर same negative iron हो उसको हम बोलते हैं क्या belonging to the family of salt तो same family of salt से belong करता है जैसे देखिए family of salt में क्या क्या आएगा जैसे देखिए example आप हम पूछेंगे कि बताइए NaCl और Na2 SO4 ये दोनो salt है क्या ये दोनो same family of salt से belong करता है तो same family of salt से इसके उपर है positive iron होता है metal के उपर है बैसा positive iron non-limital के negative iron इस Na के उपर होता positive iron और SO4 के उपर minus 2 negative iron होता है आपको पता है तो ये दोनो ही ये भी positive negative iron से बना और ये भी positive नहीं आजाए ये दोनो salt है आपका ये दोनो आपको salt है तो हम पूछेंगे क्या ये दोनो salt same family of salt से क्या ? दोनों same form family का salt है क्या तो दिखेंगे yes यह दोनों same family के salt है क्योंकि यहाँ पर यह ने positive आयन है और यहाँ भी positive आयन है इस दोनों compound में positive आयन सेम है ठीक है तो यह क्या कहलाएगा आपको same family of salt कहलाएगा यानि किसी भी दो of salt में अगर positive and same हो या फिर positive and same नहीं हो तो negative and same हो उसको same family of salt बोले जिसे दा देखिए यहाँ पर दोनो positive and same है लेकि negative and same नहीं है तो भी चलेगा से positive and same है तो यह same family of salt कहला आएगा अब हम देखाते हैं जैसे कि NaCl और KCl क्या यह same family का salt है यह plus होता इसके पर minus इसके पर plus और इसके पर minus क्या यह same family of salt है यह देखिए positive and तो दोनों का different है लेकि दोनों का negative and जो होता है same है अगर दोनों का negative and भी same है दो salt का तब ही वो क्या कहलाएगा same family of salt कहला आएगा यह दोनों क्या कहलाएगा same family of salt कहलाएगा यह simply बात है क्या अब जिससे देखिए Jden Jden Cl2 और मालते हैं लेते हैं Na2 SO4 अब SO4 पूछेंगे कि बताएगे यह दोनों same family of salt है क्या यह positive and यह negative and यह positive है और यह हो गया क्या negative and यहाँ देखिए नहीं positive and दोनों में से common है नहीं negative and common है तो not a same family of salt यह दोनों same family of salt नहीं होगा ठीक है वह आपको समझ में आ गया होगा same family of salt का क्या मतलब होता है यानि किसी दो salt में अगर positive and sane हो या फिर negative and sane हो इस case में वह same family of salt कहलाएगा otherwise वह नहीं कहलाएगा ठीक है अब उसके बाद देखिए आप यह जी बहुत धिहान रखिए बहुत ज़रूरी है आपके exam में हमें सब पूचा जाता है इस शान का page number देखिए आप page number 84 में 84 में यहाँ पे salt दिया हुआ है जहां से देखिए यहाँ पे salt दिया हुआ है यह आपको salt का name है formula है और यह salt किस-किस acid और base को मिलाने से बना है वो यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे कि K2SO4, K2SO4 salt है तो यह KHO, KOH और H2SO4 यह दोनों के मिलने से यह बना है आपको ठीक है उसी तरह sodium sulfate, Na2SO4 यह salt जो है NaOH और H2SO4 इस दोनों से मिलने से बना है आपको यह base और यह acid इस तरह से आपको दिया हुआ तो आपके exam में कैसे पूछता है आपके exam में पूछा जाता है जैसे दे देगा आपको K2SO4 आपको दे देगा K2SO4 किस-किस acid और यह salt किस acid और या किस base से मिलने से बना है यहाप पर ऐसे दे देगा KOH दे देगा और यहाँ पर dash दे देगा dash मतलब कि यह KOH क्या होगा आपका base यह base अब बताए कि यहाँ पर कौन से acid आएगा कि दोनों के मिलने कारण यह salt form किया यह exam में पूछा जाता है ठीक है आपको यह एक्दम याद करके जाना exam के लिए कि कौन सा दो acid मिलाने से कौन सा salt form करता है करें यह table आपको पक्का याद कर लेना जैसे के वेच है इस लित्व इस अफॉर इस को मिलने से यह released यह बनेगा यह 가 से ये बनेगा इस तरह के से आपको इसको चीज को याद कर लेना है ठीक है ठीक है तो ये next class में आप लोगों को याद हो जाने चाहिए ठीक है अब हम बात करते हैं pH of salt ठीक है pH of salt क्या होता है देखिए pH of salt यानि अब इसका तब salt का pH value क्या होता है pH के बारे अलेडि हम पिछले class में पढ़ेते हैं तो देखिए salt का जो pH होता है वो आपको Actuous solution of salt में भी salt neutral यानि salt आपको neutral भी होता है यानि इसका pH value 7 होता है कुछ salt ऐसा होता है acidic होता है कुसफ़ basis होता है यानि salt का जो pH value होता है 7 भी हो सकता है below 7 होता है और above 7 होता है यानि कहाने के मत्तब है क्या कोई भी salt salt आपका तीन तरह का होता है एक होता है क्या इसेडिक सॉल्ट, बेसिक सॉल्ट और निर्ट्रल सॉल्ट, जो निर्ट्रल सॉल्ट होगा उसके लिए प्येज के बालू 7 होगा, जो एसेडिक सॉल्ट होगा उसका प्येज के बालू less than 7 होगा, जो बेसिक सॉल्ट होगा उसके लिए प्येज के बालू more than 7 होगा, तो तो देखिए यहां पर जैसे कि आपने यहां बता रहा है कि सूडियम क्लोराइड यारी इने सील इसका जो नमक खाते हैं घर में उसका पी एच वैलू होता है सेवन और वह होता है कि निटल अब अमोनियम क्लोराइड ठीक है अमोनियम क्लोराइड इसका पी एच के वैलू नापर गया यह तीनों सुल्ट ही है है। acidic salt, basic salt और neutral salt कैसे form करता है उसके बार में जानते है तो आईए अब हम देखते हैं कि types of salt देखिए types of salt पहला होता है आपको क्या neutral salt ये neutral salt क्या होता है देखिए जब आपका strong acid और strong base आपस में रियक करता है तो आपको neutral salt form करता है ठीक है तो यहाँ पे अगर आपका strong acid और strong base आपस में रियक करता है तो neutral salt form करता है क्योंकि जितना है इसके पास strong इसके जितना है H plus होगा और base के जितना होगा दोनों एक दूसे के साथ combine होटल के water का form में convert कर देगा और यह solution क्या बन जाएगा आपको neutral बन जाएगा ठीक है याने strong acid और strong base यह दोनों आपस में रियक करता है तो salt form करता है salt को बहुत है neutral salt जैसे एक एक जामपल हो गया NaOH यह strong base है आपका और HCl जो होता है strong acid है जब यह दोनों रियक्ट करता है तो NaCl और salt में water form करता है तो NaCl क्या होगा आपका NaCl जो खाते हम दो नमक वो क्या है neutral हो गया यह NaCl देख रहे है सबसे strong base पर पाय जाता है जिसका pH value 14 होता है वो आपको NaCl sodium hydroxide होता है और NaCl hydrochloric acid यह इसका pH value आपको 0 के प्रॉक्स होता है तो देख रहे हैं सबसे strong acid है और यह सबसे strong base है इस दोनों को रियक्ट करवाए तो यहाँ पे NaCl बना और H2O बना यानि यहाँ पे जितना भी H plus है और H minus है एक दुसरे को completely neutralize कर दिया और जो solution आया जो आपको salt बना वो आपको क्या करोगा neutral salt कहना है आपको यानि कहाने के मत्तब है कि जब strong acid और strong base आपस में रियक्ट करता है तब आपको neutral salt form करता है अब हम बात करते हैं क्या number two acidic salt तो simply बात आपको समझ में आहीं कि या होगा acidic salt का form करेगा जब strong acid हो और weak base हो तब आपका acidic salt form करेगा simply बात है जब strong acid हो और weak base हो उससे में जो salt form करेगा वो क्या होगा आपका acidic salt होगा क्योंकि strong acid को ये weak base जो तक completely neutralize नहीं कर पाएगा इसलिए ये जो salt form करेगा वो क्या होगा आपका acidic salt का लाएगा जैसे इसका एक जामपल देखिए आप NH4 OH Ammonium Hydro Oxide NH4 को बोलते है क्या Ammonium और OH को बोलते है Hydro Oxide ये हो गया Ammonium Hydro Oxide जोकि आपका weak base है आपका ठीक है और SCL SCL आपका strong acid है आप जानते हैं ये दोनों चे वापस पर रियक्ट करेगा NH4 CL यानि Ammonium Hydro Oxide फॉर्म करेगा और साथ में Water आपको रिलीज करेगा तो ये देखिए जब strong weak base है और strong acid रियक्ट कर रहा है तो ये फॉर्म करेगा और ये किस nature का होगा आपका ये आपका acidic nature का acidic nature का आपका ये salt होता है यानि कहाने का मतबए क्या strong acid और weak base आपस में रियक्ट करेगा तो आपको acidic salt फॉर्म करता है अब उसके बाद यू है हम देखते हैं कि next salt number 3 समझ में आई गया होगा आपका basic salt basic salt क्या होता है सिंप्ली बात है आपको कि जब हम basic salt strong base strong base और weak acid इस दोनों को आपस में रियक्ट कराते हैं salt form करेगा salt plus water ये salt किस nature का होगा आपका basic nature का होगा तो ये salt आपको जो होगा वो क्या होगा आपका basic nature का होगा तिक है इसका example देखिए जैसे कि NA2CO3 ये है आपका NA2CO3 प्लस प्लस हाँ देखिए NA2CO3 है आपको ये salt है आपको NA2CO3 salt है अब प्लस water है ये form कर रहा है NA2CO3 क्या है आपका basic salt है ये basic salt है NA2CO3 ये sodium आपको carbonate हो गया NA2CO3 ये sodium carbonate basic salt होता है ये कैसे बनता है sodium hydroxide जो के strong base है और carbonic acid H2CO3 H2CO3 इसको बलते हैं में क्या carbonic acid ये recasing होता है weak acid और जानते इसके बार में ये strong base होता है ये दुना आपस में react करता है तो आपको basic salt form करता है इसका nature basic nature होता है यानि कहाने का मतलब है कि salt आपका तीन type का होता है acidic salt basic salt or neutral salt ठीक है और समझ में आहीं गया होगा आपको acidic salt होता क्यों है कि simply बात है acidic salt होने का region है कि जितना भी आपको H plus iron है उस solution में अगर weak base होगा तो उसके पास उतना OH minus नहीं होगा यान H plus iron को completely neutralize नहीं कर पाता है तो वो salt acidic बन जाता है यदि OH minus iron को H plus completely neutralize नहीं कर पाता है तो वो आपको basic salt बन जाता है और जब H plus iron पूरी की पूरे OH minus iron को completely neutralize कर देता है या इन दोने combine के water form कर देता है तब वो salt neutral salt कहलाता है ठीक है तो आप salt के बारे में जानकारी हो गया होगा अब हमनों बात करते हैं क्या common salt के बारे में अब हमनों को detail में सौल्ट के बारे में कुछ important salt के बारे में सबसे पहले हम लोग पढ़ना यह common salt के बारे में आप already family has common salt के बारे में common salt के से उतौन हम लोग Na Cl को Na Cl है इसको common salt बोलता है और Na Cl को मतब क्या ओता है sodium fluoride ठीक है तो एने सील को हम बोलते है common name जो common salt का chemical formula होता है एने सील और इसका ये chemical name होता है क्या sodium chloride इसके बारे में already हम लोग फैमिलियर है ठीक है तो आखिर ये हम लोग चाहते हैं सबसे पहले बात कि आपको lab में हम लोग खुद से बनाया sodium chloride हम लोग कैसे बनाएंगे ठीक है सिंप्ली बात है हम sodium hydroxide NaOH और hydro पिछे एक्सपेरिमेंट को हम लोग देखे थे hydrochloric acid के साथ को react करेंगे तो आपको NaCl और plus H2O form करेगा ठीक है यानि ये होगे strong base strong acid ये रिएक करेगा तो आपको neutral salt form करेगा जो कि NaCl है sodium chloride इसको हम लोग खाने के यूग में यूच करते हैं ठीक है तो सबसे पहले इसी salt के बारे में हम लोग थोड़ा से जानकारी इस book में दिया है तो हम लोग को लेना है ठीक है उसके बार ये बात है कि आखर ये large ये N-A-C-L हम को large amount में कहां से मिलता है तो सबसे पहले बात है ये N-A-C-L that was common salt आपको large amount में sea water से मिलता है यानि sea water यानि main source of N-A-C-L जो हता हो क्या है हम लोग को N-A-C-L जो हता mainly sea water से मिलता है ठीक है तो यह आपको main source of energy यह होता है क्या see water होता है N.A.C.H.E.L. का main source आपको see water होता है ठीक है तो हम जो कैसे इसको लेते हैं हम जो क्या करते हैं कि sea water को एक जगह collect करते हैं ठीक है collect करने के बाद उसको छोड़ देते हैं हम water को evaporate होने के लिए water evaporate होता है और last में इस जगह पे पूरा water ऊड़ जाता है तो white layer का powder मिलता है वो क्या होता आपका NACL उसमें कुछ empty मिला रहता है तो बाद में इसको factory में लिया करके उसे empty को बाहर करते हैं और pure NACL हमको मिलता है और उस NACL को हम लोग अपने daily life daily activity में यूज करते हैं खाना बनाने में और बाखे activity में उसके यूज किया जाता है ठीक है अब हमारे body में NACL का क्या यूज है तो देखिए हमारे body में सीनल का transfer एक पार्ट से दुसरे पार्ट में होता है तो अगर हम लोग नमक जी होता है उसमें आपको mean important role निभाता है ठीक है ना हमारे जी communication system हमारे body का होता है उसको salt के द्वारा वो जी होता है carry out किया जाता है ठीक है अज जो हम लोग salt खाते हैं उससे क्या होता है आपको hydrochloric acid form करता हमारे stomach और खाना का registration जी होता हो पाता है साथ भी bacteria को kill कर पाते हैं यानि हम अब खाने के रूप में NACL लेते हैं तो यह हमारे लिए बहुत ज़्यादा essential है और भी बहुत जगा NACL का use हमारे daily activity में किया जाता है ठीक है तो यहाँ पर आपको बुक में देखिए क्या रिखा हुआ है common use use of common salt ठीक है तो यहाँ पर क्या है common salt is used for raw material for making the large number used for chemical industry यानि common salt के हेव से हम लोग क्या क्या बना सकते हैं इंडेश्ट्री में sodium hydroxide यानि caustic soda इसके बारे में हम लोग अभी पढ़ना है sodium carbonate tetris washing soda इसके बारे में हम लोग पढ़ना है sodium hydrogen carbonate यानि baking soda hydrochloric acid जो के हमारे stomach लोग बनता है hydrogen, chlorine, sodium, metal ये सब जो होता है आपको salt से यानि N-A-C-L से form हम लोग कर सकते हैं उसके बाद salt ये यानि बहुत सारे chemicals को बनाने में आपको N-A-C-L की यूज़ होता है common salt is used for cooking food improve the flavor of food sodium chloride required or body for the working of nerve system आपको भी just बताया थे sodium chloride एक तो हमारे food के flavor को बढ़ाता है इसको improve करता है साथ में वो हमारे body में nerve system में जो होता है इसका requirement होता है movement of muscles and the production of hydrochloric acid in the stomach are digestive for the food एक खाना बनाने muscles के movement कराने के लिए food को digest करने के लिए hydrochloric acid को ये form करवाता है फिर common salt is used as a in pre-server of pickles यानि देखे आचार उचार उचार उपनों बनाते हैं उसमें नमक डाल देते हैं तो जल्दी खराब नहीं होता है तो pre-server की रूप में इसका यूच कह जाता है फिर सिस जो हता उसके नीटी सबके प्रिजबर की रूप में इसका यूच किया जाता है उसके बाद common salt is used for manufacturing the soap यानि साबुन बनाने के लिए इसका यूच किया जाता है चुकि आगे हमने पढ़ेंगे common salt is used for melting ice for collect on roads during the winter in the cold countries यानि अगर बहुत सारी ये क्या करता है salt कहीं पर फेक देने पर वर्फ की उपर में वर्फ को water के form में convert ice को water के form में convert कर देता है इससे फाइदा क्या होगा कि जहां भी आपको road पर पाने वानी लगता है वहाँ पर ये ice जमा हो रहाता है cold countries में वहाँ पर नमक फेकने पर उस area का water में ice temperature हो जाता है और वर्फ हड जाता है ये करते हैं इसका योज हो गया तो हम लोग NACL के बारे में जानेंगे और उसके बाद अब हम लोग जानेंगे कि common salt के बाद sodium hydroxide इसके बारे में अब हम लोग समझते हैं क्या होता है आईए अब हम लोग देखते हैं क्या sodium hydroxide sodium पहला salt जिसके बारे में बढ़ रहे है important salt इसका नाम एक sodium hydroxide तो आपको हम जैसे लिखे हैं वैसे ही आपको याद करना है ठीक है sodium hydroxide तो पहले हमको याद करना है कि इसका chemical name chemical name इसका होता है क्या sodium hydroxide formula formula होता है और common name किस नेम से जाना लेता है इसको कास्टिक सोडा के नाम से हम जानते हैं यह तिनों आपको याद रहना चाहिए यानि sodium hydroxide का chemical formula होता है और इसको हम बोलते हैं कास्टिक सोडा बोलते हैं ठीक है कास्टिक सोडा बोलते हैं तो सबसे पहले इसको जानने के पहले हम को जानना पड़ेगा कि brine solution किसे बोलते हैं तो simply बात है अगर हम water एक beaker लेते हैं इसमें water लेते हैं और इसमें फिर इसमें water ले लिए और इसमें हम salt जो होता है add करके mix बनाते हैं तब यह solution बनेगा यह mixture बनेगा इस mixture को हम बोलते हैं क्या brine solution बोलते है brine solution बोलते है ठीक है याद रेखेगा आप लोग water और salt के solution को हम बोलते हैं क्या brine solution बोलते है ठीक है पिसे याद किजिए water और salt के solution को हम बोलते हैं brine solution बोलते हैं ठीक है तो अब देखी कैसे बनता है आखिर sodium hydroxide sodium hydroxide कैसे बनता है सिंपली बात है कि जब हम brine solution से electricity पास खराते हैं तो sodium hydroxide form पर करता है ठीक है यहने आपसे पूछेगा कोई भी how can we obtain brine how can we obtain caustic soda या फे sodium hydroxide आपका जवाब होगा when we pass electricity from brine solution then we get sodium hydroxide that means caustic soda यानि अगर हम नमक और पानी के mixture में से electricity pass कराएंगे तो यह जो water नमक और पानी का mixture है आपको that means brine solution है यह आपको sodium hydroxide के form में convert हो जाता है आईए देखते हैं इसका reaction जैसे कि इसका reaction आपको बस यह reaction याद रिखना है तो भूलना नहीं है यह sodium hydroxide है इसको हम mix किये water में तब यह दोनों बन गया क्या आपका brine solution इस solution को से हम electric current पास कराएं यह electric current पास कराएं तो क्या होगा जैसे हम electric current पास कराएंगे तो यह NaOH यह CL2 और यह H2 इस form में यह convert हो जाएगा तो देख रहे हैं हम यह दोनों क्या है आपका brine solution है इससे हम electric current पास कराएं तो आपको sodium hydroxide that means plastic soda form कर गया इसके साथ ही chlorine gas और hydrogen gas यह दोनों gas भी आपको form करता है ठीक है इस बात को आप समझेगा ठीक है यानि यह दोनों gas भी form करता है आपको ठीक है अब उसके बाद देखिए इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं देखिए दा प्रोसेस ओफ लुड दाप्रोसेस ओफ सोरियम योडिच सोलूस?", इसकाषड बillä क्या विषूण अविए अलकली प्रॉसेस लोरो अलकली प्रॉसेस यानि ये जो प्रॉसेस हम करके आपको बना रहे हैं सोडियम हाइडरोकसाइड इस प्रॉसेस को बोलते हैं क्या लोरो अलकली प्रॉसेस बोलते हैं यानि अगर हम brine solution से electric current पास कराते हैं तो हमको sodium hydroxide, chlorine gas और hydrogen gas फॉर्म करता है और इस process को हम बोलते हैं chloroalkali process बोलते हैं तो अब बात है क्या कि आकर इस process को chloroalkali process क्यों बोलते हैं तो simply बात है यहां क्या form कर रहा है आपको यहां पर आपको form कर रहा है chloro thermos chloro का मतलब हो गया chlorine और alkali alkali किसे बोलते हैं, हमको बताय थे water soluble base को हम बोलते हैं, какое, alkali बोलते हैं थिका water soluble base को हम बोलते है, क्या alkali तो यहां पर base को रुप मे क्या बन रहा आ आपको आपको base के रुप मे, alkali तो फिलोरो Alkaly process तो छलिए तो यह हमारा बस इतना चीजह आपको आपको यार रिखना है तो यह हमारा topic यहां complete हो गैज आज हम परहा है इसका आपको chemical name सबसे पहले याद रखना है chemical name formula, common name उसके बाद फिर क्या होता है reaction और इस process को क्या बोते तयाद रखेगा यह हमारा topic complete हो जाता है अब यह आपका duty बनता है कि आप यहाँ से यह sodium hydroxide के यूज यहाँ पे है साथ भी chlorine gas का यूज और hydrogen gas का यूज यहाँ से पढ़ लिजिए आप लोग ठीक है और जो doubt होगा वह आपको group में खिले करेंगे next class में हमनों washing soda से start करेंगे ठीक है तो अब बच्चे ओ next class में मिलते है thank you